සුරාමේරය මජ්ජපම්මදට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මදට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි।
और अब चूंकि कल की जो मीटिंग थी वो बहुत ऐतिहासिक मीटिंग रही, पिछले नौ महीने के अंदर साढ़े चार सौ से के आसपास लोग थे जो स्टेबल रहे और जो लोग आते जाते रहे। तो अब उम्मीद यह है कि मीटिंग अब हमारी तीन सौ प्लस तो मिनिमम चलेंगी और कुछ समय बाद चार सौ प्लस भी चलेंगी। फिर टाइम बढ़ाना पड़ेगा या मीटिंगें अलग-अलग चलेंगी या फिर पोर्टल बढ़ाना पड़ेगा, जैसा भी हाउस डिसाइड करेगा। अब यहाँ वड्डा संघ बन गया है। वड्डा का मतलब है कि जो लोग रिटायर हैं और जो लोग साठ से ऊपर के हैं वो लोग महिला या पुरुष उसमें जा सकते हैं। तो सब अपने आसपास देखें कि कौन-कौन से ऐसे ऐसे हमारे लोग हैं जो जानकार हैं, उनको वड्डा समण संघ में यहाँ बताते रहें, वो उसमें जाएंगे। जो डॉक्टरों का समण संघ है, चिकित्सकों का समण संघ है, उसमें डॉक्टर्स जाएंगे या उनके जो ऐसे लोग हैं जो नर्स हैं या वार्ड बॉय हैं या जो मेडिकल में काम करते हैं या जो मेडिकल के किसी पैरामेडिकल फील्ड में काम करते हैं, वो लोग जाएंगे। और इसके अलावा अब इंजीनियरों का और वकीलों का भी बनने वाला है, उसकी भी तैयारी चल रही है। यहाँ जो एक समण संघ है जिसका कल जिक्र नहीं हो पाया, वो बन चुका है, उसका नाम है समण संखति संघ, यानी समण संस्कृति संघ। उसमें जो लोग लेखक हैं, कविता लिखते हैं, आर्ट बनाते हैं, कल्चर करते हैं, किताब लिखते हैं, टीचर हैं, प्रोफेसर हैं, यानी संस्कृति से संबंधित पोशाक है, डिजाइन है, डांस है, गाना है, कविता है, उसमें वो लोग जाएंगे। उसमें कुछ लोग हैं, तहसीलदार साहब हैं जो भोपाल के अंदर हैं, वो इसको देख रहे हैं। बाकी जो जो जाता जाएगा वहां वहां चलता जाएगा, बता देंगे। इंटरनेशनल समण संघ बन गया है, जिनकी भी इंटरनेशनल जान पहचान है वो इसमें बता दें कौन सा क्या है क्या नहीं है। महिला समण संघ बन चुका है, तो घर में सबके महिलाएं हैं, अपनी महिलाओं को समण संघ में जोड़ें। और ये जोड़ना ही है आपको, क्योंकि इसके अलावा कोई और उपाय नहीं है। और यही वो घर हैं जो सबसे ज्यादा सुरक्षित हैं। एक तो इस घर के अंदर जो समण संघ नाम का जो घर है, इसके अंदर जितनी भी बुराइयां थीं जो इसमें घुस गईं, समण संघ में कभी भी कोई बुराई नहीं थी, पुराने समण संघ में कोई बुराई नहीं थी, वो बिल्कुल बढ़िया चलते थे। उसमें बुराइयां घुसाई गईं और उसको संगठनों में बदला गया, उसको टुकड़ों में तोड़ा गया, उसको फिर जातियों में वर्ण में तोड़ा गया और फिर उसको संगठनों में बदला गया, संगठनों में तोड़ा गया, उनतीस लाख संगठनों में तोड़ दिया और छह हजार सात सौ तैंतालीस जातियों में तोड़ दिया। और इतने सारे जो भाषा के नाम से या क्षेत्र के नाम से तोड़ा, तो तोड़ फोड़ लगातार उस घर में चलती रही है। अब वो घर ठीक ठाक पहचान में आ गया, समझ में आ गया, तो इस घर में सबको आना है, क्योंकि ये सबका घर पुराना है। आप इस घर के पुराने मालिक हो, इस घर के ही असली मालिक आप हो, इसलिए हर व्यक्ति जो भी समण संघ में पैदा होता है वो इस घर का मालिक है।
और जो इस घर का मालिक है उसे अपना मालिकाना हक इसमें लेना चाहिए और इसमें तुरंत आना चाहिए। घर में आने की कोई फीस नहीं होती। आप अपने घर में जाते हो तो कोई पर्ची नहीं काटता आपकी। आप अपने घर में जाते हो तो कोई पैसा नहीं माँगता आपसे। आप अपने घर में जब जाते हो तो माँ बाप आपके ये नहीं कहते कि घर में घुसेगा जब चंदा देगा तब, ऐसा नहीं होता। तो घर तो हमेशा से खुले रहते हैं, उनके दरवाजे सबके लिए खुले रहते हैं। वो घर ही क्या जिसका दरवाजा बंद हो और वो घर क्या जिसमें चंदा मांगा जाए, वो घर क्या जिसमें आपसे ये पूछा जाए कि आपका जाति क्या है, वर्ण क्या, पंथ क्या। अगर ये आपसे पूछा जाता है तो वो आपका घर नहीं है, फिर तो वो होटल है। क्योंकि ये तो होटल में पूछा जाता है कि भाई पहले नाम लिखवाओ, पता लिखवाओ, फलाना लिखवाओ, ढलाना लिखवाओ, कहाँ से आए हो, कहाँ गए हो, और अब पैसे लाओ, तब आपको कमरा मिलेगा, वो भी सड़ा सा बेकार सा, और उसमें भी आप, आप कभी आपको अपनापन लगेगा नहीं। तो जितने भी लोग पैसे ले रहे हैं या नाम पता पूछ रहे हैं या जाति पूछ रहे हैं या जातियों का संगठन बना रहे हैं, वो जस्ट होटल है, वो घर नहीं है। घर तो संघ ही है। यहाँ आपको सिर्फ ये कहना है मैं पैदाइशी समण हूँ, पैदाइशी समण संघ हूँ। आज के समय आप पहचान कर सकते हैं कि अगर आप बम्मण नहीं है तो बम्मण नहीं है तो आप समण हैं, और आप समण हैं तो समण में आपका पूरा घर है, आप कभी भी आए कभी भी जाएं, कोई भी इसमें रोक टोक नहीं है, जैसे घर में नहीं होती, इसलिए इसमें आना है। तो ये जो जितना भी कार्यक्रम संघों का आ रहा है, समण संघ की जितने भी घटक बन रहे हैं, कंपोनेंट्स बन रहे हैं, इसमें सभी, क्योंकि बच्चों का भी बनेगा बाद में, अभी जैसे जैसे महिलाओं का बड़ा हो जाएगा, जैसे जैसे ये वड्डा संघ जो हमारे बड़े लोगों का है वो पूरा हो जाएगा, फिर उसके बाद में बच्चों का भी बनेगा, क्योंकि बच्चे हमारे महत्वपूर्ण घटक हैं, मगर वो बाद में बनेगा, क्योंकि काम करने वालों की कमी है और इसमें जो लोग तेजी से आ रहे हैं उनकी संख्या ज्यादा है, और वो संख्या इतनी ज्यादा है कि काम करने वाले लोगों को ये एहसास नहीं है कि उन्हें क्या करना है। जैसे अभी यहाँ पूछा कि भाई जिनके पास में स्मार्टफोन नहीं है या जिनके पास में नेट नहीं है और जो गांव में जुड़ना चाहते हैं वो क्या करें, तो इसमें पूछने की आवश्यकता नहीं है। समण संघ में कहीं किसी से पूछने की आवश्यकता नहीं है। आप जहां हैं जैसे हैं आप संघ बना रही है, आपको संघ बनाने का, क्योंकि संघ के आप मालिक हैं, आपको पूछना किससे है। काम आप अच्छा कर रहे हैं जुड़ने जोड़ने का, तो जैसे अलवर समण संघ बन गया तो अलवर के जो साथी हैं वो जुड़ने शुरू हो गए, तो अलवर समण संघ तो बहुत पहले से था, बस नाम अब आया है तो जुड़ना शुरू हो गए। तो जैसे जो टीचर है, अब टीचर का समण संघ बनेगा, जितने भी शिक्षक हैं शिक्षक हैं उनका समण संघ बनेगा, तो उनको सिर्फ जुड़ना है तो वो उसमें जुड़ेंगे तो उनका समण संघ बन जाएगा। तो जो टीचर जहां है वो उसमें ऑटोमेटिक आते चले जाएंगे, आते चले जाएंगे। ऐसे ही किसी गांव में मान लो पांच आदमी जुड़े, तो पांच आदमी का उस गांव के नाम से समण संघ बन गया। जैसे टिटोटा गांव है तो टिटोटा समण संघ, जिला ये और स्टेट ये बन गया।
तो किसी को पूछने की आवश्यकता नहीं है, बस यहाँ पोर्टल पे अगर आ सकते हैं तो यहाँ बता दें, ये है, लिख जाएगा यहाँ। और यहाँ नहीं आ सकते हैं, कोई और साथी ज़िले में है जो जानता है या किसी का फ़ोन नंबर है तो उसको फ़ोन करके कह दें कि भाई हमारा ये बन गया है। अगर उनके पास मोबाइल है तो ग्रुप में जोड़ लेंगे, वरना तो उनका यहाँ दर्ज हो जाएगा, उस गाँव में ये समर संघ है। और उस ज़िले के जो लोग हैं वो ऑटोमेटिक उनसे संपर्क कर लेंगे कि भाई आपके गाँव में ये समर संघ बन चुका है, आपके ज़िले का ये समर संघ है, उसको उससे अटैच कर लो, वो जुड़ जाएगा। क्योंकि जुड़ने का काम करना है तो यहाँ कोई ऐसा नहीं है कि कोई फार्म भरा जाएगा, कोई रजिस्ट्री आएगी, कोई पर्ची कटेगी, कोई आदमी अप्रूवल देगा, कोई आदमी कहेगा नहीं जी तुमको हम लेंगे या तुमको नहीं लेंगे। कोई व्यक्ति कहीं भी काम करता है, अधिकतर लोग किसी ना किसी संगठन में काम करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हमें संगठनों से इस बात की दिक्कत है कि वो अलग अलग हैं, मगर उसमें जो व्यक्ति हैं वो अलग अलग नहीं है। जो हमारे जैसे साधारण लोग हैं वो तो सब इकट्ठा होना चाहते हैं, इसलिए वो सारे के सारे अपने घर में तेज़ी से आए। कोई दिक्कत और कोई परेशानी यहाँ किसी भी हालत में नहीं है। इसलिए जो जुड़ना चाहते हैं उनके लिए पूछने की किसी से आवश्यकता नहीं है। यहाँ किससे पूछोगे? यहाँ कोई पदाधिकारी है ही नहीं, यहाँ कोई अधिकारी है ही नहीं, यहाँ कोई नेता है ही नहीं। जैसे आप समण संघी हो वैसे हमें, बस फ़र्क इतना है कि हम थोड़ा सा सक्रिय हो गए, हमको पता है, और आप अब सक्रिय हो रहे हैं, टाइम का अंतर है, बाकी कोई अंतर नहीं है। तो जो व्यक्ति जहाँ है वो जुड़ने में दूसरे की मदद करे, और जिनके पास में नेट नहीं है, जिनके पास में मोबाइल नहीं है उनको बताए, जिनके पास मोबाइल है उनको वीडियो दिखाए, या उनको कहे कि भाई आप समर संघी हो, आप जुड़ गए हो और आपका नाम हमने वहाँ भेज दिया है। ये दर्ज कराना बहुत जरूरी है। ये दर्ज कराना इसलिए बहुत जरूरी है, इस बार हिस्ट्री बन रही है। इस बार जो काम हो रहा है वो बिल्कुल पढ़े लिखे आदमी की तरह हो रहा है, पढ़े लिखे लोगों की तरह हो रहा है। क्यों हो रहा है? उसका कारण है। कारण क्या है कि मायूसी बहुत ज्यादा आई हुई है हमारे पुराने लोगों में, जिन्होंने अपने घर दाव पे लगा दिए, जिन्होंने अपने बच्चे दाव पे लगा दिए, जिनके बच्चे कुछ नहीं कर पाए, उन्होंने समाज में बड़े बड़े लोगों को अफसर बनाने के लिए पूरी जिंदगी दाव पे लगा दी और वो मिशन मूवमेंट में लगे रहे। और मिशन मूवमेंट में लगने के बाद में जब मिशन मूवमेंट में कामयाब हुआ और उनको ये लगा कि उनके बच्चे कुछ इसका फायदा उठाएँ, उनका राइट बनता है। जो आदमी काम ज्यादा करता है या जिस आदमी ने दिन रात काम किया है मिशन मूवमेंट के अंदर, उसका सबसे पहला राइट बनता है कि अगर मिशन मूवमेंट से कुछ प्राप्त होता है तो पहले उसको मिलना चाहिए, उसके बच्चों को मिलना चाहिए, उसके बाद उन लोगों को मिलना चाहिए जिन्होंने मिशन मूवमेंट में काम नहीं किया। ये नेचुरल जस्टिस है, नेचुरल राइट है। हुआ उल्टा, जिन लोगों ने काम किया वो सीधे सज्जन थे। जैसे ही काम बना और जैसे ही कुछ मदद आनी शुरू हुई, जो लोगों ने संगठन बनाए, मौका प्रस्त लोग आ गए। कोई पैसे लेके आ गया, कोई शान लेके आ गया, कोई कपड़े बढ़िया लेके आ गया, कोई अफसरी के नाम पे आ गया, कोई ज्यादा पढ़ने के नाम पे आ गया, कोई ज्यादा बड़ा नेता के नाम पे आ गया, कोई तिगड़मबाज आ गया, कोई धौंस धपस्ते आ गया। और वो सीधे साधे लोग जिन्होंने इस मूवमेंट को खड़ा किया और अपने घर बर्बाद किए और घर में आग लगा दी पूरी तरह से, वो बेचारे पीछे होते चले गए, उनको डबल मार पड़ी। एक तो उन्होंने अपना जीवन तबाह किया, इसमें लगाया पूरा पूरा पैसा लगाया और सब कुछ किया और फिर उनके हाथ कुछ आया नहीं तो उनके बच्चे भी उनको कोसते हैं, उससे मूवमेंट खराब हो गया, क्योंकि लोगों का यकीन और भरोसा चला गया। क्यों काम करें? जब काम किया, पूरे लगन से काम किया, मेहनत से काम किया और जब उसका फल आना हुआ तो बच्चों को नाम मिल के उनको मिल गया, जिनके पास पहले से टोकरी भर भर के फल थे, जिनके घरों में फल भरे पड़े थे, जो पहले ही सब कुछ जिनके पास था, ये चीज़ें मायूस कर गई। इसलिए काम करते जब जाते हैं तो लोगों की मायूसी सामने आती है। उस मायूसी को खत्म करने के लिए समण संघ ने पूरा इंतज़ाम किया है। इस बार कोई मायूस नहीं होगा, डरना मत। ऐसा नहीं होगा इस बार कि काम तो करे शिव दयाल और जब काम का फल आए, फल तो आएगा क्योंकि हम अच्छा काम कर रहे हैं, फल आएगा। और जब काम का फल आए तो आ जाए रामदयाल, आ जाए ब्रजदयाल, आ जाए झील दयाल, ऐसा नहीं होगा। तो इसका क्या इंतज़ाम किया है? इसका इंतज़ाम ये किया हुआ है कि जो व्यक्ति काम कर रहे हैं, जितना भी काम किया है, उनका काम दर्ज होता है। पहली रिपोर्ट आपने 26 तारीख को देखी थी, अब अगले संडे को आएगी रिपोर्ट, क्योंकि अभी संडे आ जाएगा, दो दिन बाद तो जल्दी हो जाएगा। उस दिन वैसे भी नागपुर की मीटिंग है तो साढ़े सात बजे लोग आ जाएँगे और उम्मीद है कि उस दिन 500 प्लस जाएगा। तो ये मीटिंग जूम पर या यूट्यूब पर लगेगी, मतलब यहाँ 500 अगर पूरे हो गए तो आपको मीटिंग देखनी है लाइव, तो आपको जूम में या फेसबुक में जाना पड़ेगा। और 500 हो जाएँगे क्योंकि जैसा दिखाई दिया कल साढ़े चार सौ हो गई तो नागपुर के दो सौ ढाई सौ लोग जुड़ेंगे, तो इसलिए जो जल्दी जुड़ जाएगा वो यहाँ जाएगा, जो जल्दी नहीं जुड़ेगा वो अपना यूट्यूब पर या फेसबुक पर देख लेगा या बाद में वीडियो, वीडियो देख सकता है। तो वो जो लोग आ रहे हैं, जितने भी काम कर रहे हैं, कल आपने देखा होगा उनके यहाँ आपको एक छोटी सी झलक बताई थी कि जी इतना इतना काम हुआ है। अभी नाम नहीं बताया खोल के आपको, आपको ये बताया कि भाई 78 मीटिंग लगी है, वो किस किस ने लगाई है ये आपको नहीं बताया। वो एक एक आदमी का नाम लिखा हुआ है कि इस आदमी ने इस डेट में ये मीटिंग कराई, इतने आदमी आए, ये यहाँ मीटिंग हुई, और कौन आदमी किस आदमी को कहाँ काम कर रहा है, किस आदमी ने कैसे किया, उसका सब दर्ज हो रहा है। इसलिए इस बार बिल्कुल बेफिक्र रहे। अगर आप काम कर रहे हैं तो आपका काम दर्ज हो रहा है, और अब तो वीडियो और फोटो भी आते हैं, और खुद आप अपने पास भी उस हिस्ट्री को बना के रखें। जो भी समण संघी जहां काम कर रहा है, जिस गांव में, जिस शहर में, जिस जिले में, जिस स्टेट में, जहां भी काम कर रहा है, वो अपना एक रिकॉर्ड मेंटेन करके रखे कि मैंने ये मीटिंग यहाँ लगवाई, ये काम यहाँ किया, हमने बीस आदमी यहाँ जोड़े, आज मैं इस तारीख में वहां गया, आज उस तारीख में वहां गया, आज मैंने ये काम किया, आज ये परेशानी आई, ये दिक्कत आई, आज ऐसा किया, आज वैसे किया। क्योंकि इसमें पैसा खर्च नहीं होना है। रिकॉर्ड बनाने में आपकी एक डायरी, एक पेज खर्च होना है, और मीटिंगें सारी फ्री लगती हैं, तो कहीं कोई पैसे का लेन देन कहीं करना ही नहीं है, तो इसलिए काम करना है तो काम ज्यादा होगा।
वो रिकॉर्ड इस बात के लिए हमेशा मेंटेन रहेगा और वो रिकॉर्ड बहुत जगह रहेगा। वो महाराष्ट्र में भी रहेगा, वो गुजरात में भी रहेगा, वो कर्नाटक में भी रहेगा, वो दिल्ली में भी रहेगा, वो ज़िले में भी रहेगा। सेम रिकॉर्ड सबको कॉपी मिलती रहेंगी बाकायदा बाकायदा। कोई चीज़ यहाँ हिडन और छुपाई नहीं जाएगी क्योंकि ये संघ है। संघ में छुपाने के लिए कुछ नहीं है। यहाँ बुराई भी बता, बताई जाती है अच्छा भी बताई जाती है। बुराई क्यों बताई जाती है? जो आदमी संघघात कर गए या जो आदमी यहाँ संघ को तोड़ गए या जो आदमी संघ से विचारधारा से हिल गए या जिनको विचारधारा पसंद नहीं आई और जिन्होंने संघ की बुराई करी, उनका भी नाम दर्ज होता है। क्योंकि भविष्य में वो आदमी मखुटा पहन के या पैरासूट से या धमका के आगे कह सकते हैं, हमने तो मीटिंग तीन अटेंड की है तो तीन मीटिंग दर्ज होंगी, उनकी तीन मीटिंग अटेंड की है या उन्होंने करी, की है, या वो कब छोड़ के गए ये भी दर्ज होगा, कब वापस आए ये भी दर्ज होगा। इससे ये फ़ायदा होगा कि जो साधारण लोग हैं, क्योंकि अब साधारण लोग बहुत तेज़ी से आने लगे हैं, साधारण लोग जो आ रहे हैं, उन लोगों का राइट न मर जाए और इस बार वो मायूस ना हो जाए, क्योंकि हमारे पास में अंतिम मौका है। अगर यहाँ काम ना करने वाले आगे बढ़ गए और कल को वो दावेदारी पेश करने लगे, पाँच साल बाद, दस साल बाद, जब भी उनको कहीं सरकार से कुछ मिलता है या संघ से कुछ मिलता है या आपस में कुछ मिलता है या कहीं कोई रोज़गार बढ़ता है या कुछ काम होता है तो उनकी दावेदारी पहले रहेगी जिन्होंने शिद्दत से और जिन्होंने पूरी लगन से और पूरे विश्वास के साथ में समण संघ में अपना समय, अपना टाइम दिया है। पैसा तो लेते नहीं यहाँ। तो समय, टाइम जिसने सबसे ज़्यादा दिया है, शिद्दत से दिया है, पूरी लगन से दिया है, नियमों को पालन करके दिया है, उसका राइट फ़र्स्ट है, ये नेचुरल सिद्धांत है। इसलिए आप बेधड़क होकर काम करें और सब जगह काम करें, पूछने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ़ बताते रहें, हमने ये काम किया, ये काम किया। वीडियो बहुत सारी हैं, वो कंसेप्ट बताती रहती हैं, नहीं आए तो पूछते रहें। <clears throat> ये काम इसलिए भी है क्योंकि बाबा साहब Ambedkar ने ये कहा हुआ है कि जब हम कोई मूवमेंट चलाते हैं तो सबसे पहले हमें बुद्धिजीवियों से बात करनी चाहिए और बुद्धिजीवियों को सबसे पहले समझाना चाहिए और बुद्धिजीवी ही इस काम को आगे ले लेके जा सकते हैं। ये डॉक्टर Ambedkar ही नहीं कहते, ये जितने भी अब तक मूवमेंट, सही मूवमेंट चले हैं, सम्यक मूवमेंट चले हैं, इन सबकी यही कहानी है कि सबसे पहले बुद्धिजीवियों को पकड़ा जाता है, बुद्धिजीवियों को मिला जाता है, बुद्धिजीवियों से बात की जाती है, बुद्धिजीवियों को ढूंढा जाता है। तो यहाँ जो इस समय 323 लोग बैठे हैं, तो क्या ये सारे बुद्धिजीवी हैं या इनमें कोई बिना बुद्धिजीवी भी है? इस सवाल को हल कर लेते हैं, क्योंकि इसका एहसास आप जब करोगे तो आपको पता चलेगा कि आप काम क्या कर रहे हो और आप बुद्धिजीवी हो या नहीं। क्योंकि अंग्रेज़ जब भारत में, जब उनसे ये कहा गया कि भाई हमको हमारा राज वापस दे दो, तो उन्होंने ये कहा कि भारत के लोगों में अकल नहीं है कि वो अपना राज चला सके, वो अपने आप को गवर्न कर सके, यानी कि वो अपना सिस्टम अपने आप चला सके, इनकी अकल नहीं है उनमें, इसलिए हम ही ठीक है, हम ही उनको गवर्न करेंगे, वरना तो यहाँ सब बिखर जाएगा। ऐसा उन्होंने कहा। वो चले गए तो भारत के जो लोग थे वो गवर्न करने लगे। तो उन गवर्न करने वाले लोगों ने कहा कि भाई ये जो S C S T O B C है, इनमें अकल ही नहीं है, ये गवर्न नहीं कर सकते, इसलिए हम ही गवर्न करेंगे, हम ही चला सकते हैं इसको, और कोई नहीं चला सकता। भाई कमाल की बात है। अंग्रेज़ कहते थे कि सारे के सारे नालायक हैं, ये चला नहीं सकते, और जो यहाँ आ गए वो थोड़े से लोग बाकी सबको कहते हैं ना नालायक हैं।
और जो ये S C S T OBC हैं, इनमें जो पढ़े लिखे लोग हैं, जिन्होंने कागज़ का ज्ञान लिया है, कागज़ की डिग्री ली है, वो ये कहते हैं बाकी लोगों को जिनको अक्षर ज्ञान नहीं है, ये कागज़ की डिग्रियाँ कम है या छोटी हैं, ये बेअकल है ना कुछ नहीं आता, कुछ नहीं जाता। तो ये समझ में नहीं आता कि भाई इसमें बुद्धिजीवी कौन है, बेअकल कौन है, काम का कौन है, कौन नहीं। एक बात तो समझ में आती है कि ऐसा कहते रहो कि इनमें अकल नहीं है, अकल नहीं है तो राज हम ही करें। जैसे अंग्रेज़ ने कहा ये सारे सारे बेवकूफ़ हैं, ये अपने आप को गवर्न नहीं कर सकते, इसका मतलब ये है कि भाई हम ही राज करेंगे। और जब उनसे राज ले लिया, संघ बना के इकट्ठा करके, तो जो थोड़े से लोग थे उन्होंने ये कहा कि ये नहीं चला सकते तो हम ही राज करेंगे। इसका मतलब ये है कि राज तो कर सकते हैं, मगर इनके दिमाग में ये बात डालते रहो, भाई तुम्हारे बस की नहीं है, तुम कुछ नहीं जानते, तुम्हारे बस की नहीं है, तुम कुछ नहीं जानते, हम ही करेंगे, हम ही करेंगे। ये काम लगातार लगातार आज भी चलता रहता है। अरे ये तो ऐसी है, कुछ नहीं जानता, दफ्तर में उसको डिमोलाइज करते रहते हैं, काम में डिमोलाइज करते रहते हैं, अरे ये तो ओबीसी है, ये कुछ नहीं जानता, अरे ये तो पहले से ही बैकवर्ड है तो उसे कुछ नहीं पता, ये तो हम ही करेंगे। ये लगातार लगातार दिमाग में निरंतर प्रोसेस डाला जाता है ताकि वो अपना कॉन्फिडेंस ही खो जाए और उसको ये पता नहीं चले कि वो बुद्धिजीवी है। क्योंकि कागज की डिग्री लेना बुद्धिजीवी में नहीं आता। कागज की जो डिग्री आती है, एक डिग्री है, मान लो जैसे एक ट्रेनिंग है कि कार को बनाना कैसे है, भाई कार को बनाने का काम जो सिखाया गया है उससे बुद्धिजीवी कैसे हो जाता है? बुद्धिजीवी कौन सी डेफिनेशन है? वो तो मैकेनिक का काम सीख रहा है, कार को जोड़ने तोड़ने का काम सीख रहा है, वो तो एक स्किल सीख रहा है। वो स्किल का मतलब है कि एक रोजगार सीख रहा है, काम सीख रहा है। कोई कंप्यूटर सीखता है चलाने का तो कंप्यूटर का रोजगार सीख रहा है, कोई इंजीनियरिंग का काम सीख रहा है तो इंजीनियरिंग का काम सीख रहा है, कोई डॉक्टर का काम सीख रहा है तो वो अपना स्किल सीख रहा है कि कैसे आदमी को ठोक पीट कर ठीक किया जाता है, कैसे, तो ये उसका स्किल काम है। इसमें बुद्धिजीवी होने से ना होने से कहाँ फर्क पड़ता है? बुद्ध ने जितने लोग इकट्ठे किए और जितने लोग समझे, उनमें कोई कागज की डिग्री वाला नहीं था और उनमें कोई प्रोफेशनल सारे थे भी नहीं। जो जो आदमी उनको दिखाई देता था कि इसमें थोड़ा सा दम है, उस आदमी को ले लेते थे, उसको सिखाते थे और वही आदमी उनका टीचर बन जाता था। डॉक्टर Ambedkar ने जब लोगों को ढूंढना शुरू किया और संघ बनाना शुरू किया, जो लोगों को करना शुरू किया, तो ना उस समय डॉक्टर थे, ना इंजीनियर थे, ना कुछ थे, मगर उन्होंने उन सबसे इकट्ठा कर करके कर करके कर करके उनको बुद्धिजीवी बना दिया। यानी बुद्धिजीवी उसको कहते हैं जो इस बात को जान लेता है कि तेरा नुकसान कहाँ है और तेरा फायदा कहाँ है, तेरे बच्चों का फायदा कहाँ है और ये जो सिस्टम चल रहा है ये क्या है। इसका पढ़ाई से, लिखाई से, कागज की डिग्री से कोई लेना देना नहीं है। यहाँ जो 326 लोग हैं वो 326 के 26 बुद्धिजीवी हैं। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि उनमें कौन डॉक्टर है, कौन इंजीनियर है, कौन प्रोफेसर है, कौन टीचर है। उसको अक्षर ज्ञान होता है तो उसमें और इजाफा होता है और फायदा होता है, उसकी स्पीड बढ़ जाती है। और कोई फायदा नहीं होता कि उसकी सोचने समझने की, लिखने की, काम करने की क्षमता बढ़ जाती है, कुछ काम एक्स्ट्रा आ जाते हैं उसके पास में। मगर कोई आदमी अगर लिखना पढ़ना नहीं जानता तो उसको ये नहीं कह सकते कि ये बिना बुद्धिजीवी है। वो भी बुद्धिजीवी है, अगर वो जानता है तो जो जितने भी मिशन मूवमेंट में लोग लगे अधिकतर, वो बुद्धिजीवी लगे जिनके पास कागज़ की डिग्री नहीं है, जिनके पास में ये आगे पीछे अलंकार नहीं है, कोई उनको प्रोफेसर, कोई उनको डॉक्टर, कोई इंजीनियर, कोई उनको साहब, कोई उनको सर कहने वाली कोई डिग्री नहीं है। उन लोगों ने बेड़ा पार किया है, पहले भी उन लोगों ने पार किया, अब भी उन लोगों ने पार किया, क्योंकि सच में इंटेलेक्चुअल और सब में सच में बुद्धिजीवी वो हैं। कबीर को क्या कहोगे? कबीर सबसे बड़े बुद्धिजीवी है, उस पर लोग पीएचडी करते हैं। बुद्ध कौन सी यूनिवर्सिटी में गए का, कागज़ की में? नहीं गए। मगर बुद्धिजीवी जो लोग हैं उनकी एक खास बात और है, तब वो बुद्धिजीवी बनते हैं। वो गवर्न नहीं करते, यानी वो किसी को ये नहीं कहते तुमको ये करना चाहिए, तुमको ये करना चाहिए, तुम ऐसा करो, तुम वैसा करो, तुमको ऐसा होना चाहिए, इनको ये करना चाहिए। वो गवर्न नहीं करते, वो किसी को आदेश नहीं देते, वो खुद करते हैं। ये बेसिकली अंतर है कि जो कागज़ी बुद्धिजीवी, जो कागज़ी डिग्री वाले हैं, ये कागज़ी डिग्री वाले सिर्फ़ गवर्न करते हैं, ये आदेश करते हैं, तुम ये करना चाहिए, तुम्हें वो करना चाहिए, तुम मेरी मानो, तुम मेरी सुनो, ऐसा करो वैसा करो। बुद्ध जैसा व्यक्ति जब bodhi प्राप्त करता है तो किसी को आदेश नहीं देता, सिंगल भी व्यक्ति को आदेश नहीं दिया। आज तक की हिस्ट्री में मैंने इतना पढ़ा हुआ है, कभी आदेश नहीं दिया कि तुमको ये करना चाहिए, तुमको वो करना चाहिए। तथागत बोलते हैं तत् पे आगत, यानी तत्व पे आगत, यानी खुद पे आगत। कैसे? जब bodhi प्राप्त हो गई तो सात हफ़्ते खुद प्रैक्टिस की, फिर उसके बाद में दो बंदे मिले जो व्यापारी थे, फिर उन्होंने पाँच बंदे वो ढूंढे तो अपने हाथ पर खुद धोते हैं, अपना काम खुद करते हैं, अपना चीवर खुद धोते हैं। तब तो चीवर था भी नहीं एक तरह से, मगर जो भी उनका था सारा काम खुद करते हैं और फिर उनको पढ़ाते हैं, और भी लोग आते हैं, तो अपना काम खुद करते हैं। तो अपनी रोटी के लिए जो चारिका होती है खुद जाते हैं। ऐसा नहीं है भिक्खु जाओ खाना ले आना, हमारे लिए भी ले आना, ऐसा नहीं हुआ आज तक हिस्ट्री में। खुद सुबह नियम था, खुद जाते थे, बाकी भिक्खु भी जाते थे, बल्कि आगे आगे रहते थे, पढ़ाते थे पहले, फिर एक टाइम का खाना जो मिल गया लेके आ जाते थे। जितने भी काम बुद्ध ने किए खुद किए, कभी किसी को ये नहीं कहा तुम ये करो, तुम ये करो, ये तुम करो, ये करो, तुम करो, कभी नहीं कहा। आनंद तो करते थे क्योंकि आनंद मैनेजर थे, आनंद तो ये काम करवा लेते थे भिक्षुओं से, मगर बुद्ध नहीं, क्योंकि आनंद मैनेजर थे, वो प्रोफेशनल थे, वो वो अर्हत नहीं हो पाए थे। मगर बुद्ध का कोई उदाहरण नहीं। तो पूरी ज़िंदगी वो क्या करते रहे, वो सारे काम खुद करते रहे, लड़ते रहे लोगों से, तर्क वितर्क करते रहे, यक्ष से तर्क किया उन्होंने, चिंचा के आरोप भी उन्होंने झेले, खुले में झेले। उसके बाद में जो अंगुलीमान जैसा व्यक्ति जिसको पढ़ाने गए तो ये नहीं कहा कि भिक्खुओं जाओ, अंगुलीमान डाकू है, तुम चलो, तुम चले जाओ तो वो मार देगा। नहीं, अकेले गए, खुद गए, किसी भिक्खु को भी साथ लेके नहीं गए, खतरे में नहीं डाला, खुद गए, खुद गए, खतरा खुद उठाया।
और जब अंतिम समय मरने का आया तो चुंद का जो खाना खाया वो जहरीला खाना था, वो जो मशरूम थी जहरीली थी, वो स्मेल से पहचान गए कि ये जहरीली है। उन्होंने खाया, खाने के बाद चखा, चखने बाद का तो जहर है, ये तो गड़बड़ हो जाएगी। तो उन्होंने चुंद से कहा कि बाकी जितना भी मशरूम है उसको जमीन में गाड़ दो, किसी भिक्खु को मत देना। मतलब खुद पी गए जहर को और किसी को नहीं पीने दिया। ये है असली ताकत बुद्धिजीवी की जो मिशन मूवमेंट को चलाते हैं। इससे पढ़ाई लिखाई का कोई वास्ता नहीं है। इसलिए काम कर सको तो मिशन मूवमेंट का नाम लेना, और काम ना कर सको तो देखो इसको कैसे काम करता है, क्योंकि काम करना पड़ेगा। काम नहीं करोगे तो नाम लोगे खाली बुद्ध का और नाम लोगे Ambedkar का, तो डॉक्टर Ambedkar की बात कर लो। सारा काम खुद करते थे। जब इंग्लैंड में रहे तो खुद रहे, और जब यूएस में गए तो खुद काम किया। घटिया घटिया गाड़ियों में जहां मालवाहक जहाज होते तो उनमें सफर किया। खाने को पैसा नहीं होता था तो लैंप में पड़े, एक टाइम का ब्रेड ले लेके पड़ते थे। सारे काम उन्होंने खुद किए जी जीवन में। लोगों को इकट्ठा किया तो खुद किया, किताब लिखी तो खुद लिखी, पार्लियामेंट में लड़े तो खुद लड़े, एक एक आदमी का जवाब दिया तो खुद दिया। कभी किसी पब्लिक से ये नहीं कहा कि तुम मेरे लिए ये करो, तुम मेरे लिए ये करो, तुम मेरे लिए ये करो। खुद काम किए, खुद काम किए और लास्ट में सारा काम खत्म करके आंख भी बंद की। कभी किसी पे बोझ नहीं बने, मरते मरते भी किसी पे बोझ नहीं बने। ये मिशन मूवमेंट के बुद्धिजीवियों की सबसे बड़ी पहचान है कि वो करने के लिए नहीं कहते, वो करना शुरू करते हैं। आज एक व्यक्ति का फोन आया, उन्होंने कहा कि बुद्ध वंदना करानी है, सुबह को होटल पे करानी है, तो करा लो भाई, अच्छी बात है, कौन मना करेगा, खूब कराओ, करो इंतजाम। भाई करना पड़ेगा। आप किसी को कहो कि करो करो करो, भाई यहाँ तो सभी बिजी हैं, काम कर रहे हैं अपने अपने हिसाब से, आपको कोई आइडिया आता है तो लग जाओ काम पे। इसलिए जुड़ने जोड़ने के काम पे जितने भी लोग लगे हुए हैं उनको परमिशन लेने की जरूरत नहीं है, उनको इजाजत लेने की जरूरत नहीं है। ये जुड़ने जोड़ने का काम हर व्यक्ति का है। इसलिए आइडिया देने की बजाय आइडिया पे काम करना शुरू करें। आइडिया अच्छा होगा तो आगे चल जाएगा, नहीं तो ठीक हो जाएगा, नहीं तो बदल जाएगा, नहीं तो कुछ ना कुछ तो होगा, पर काम करना शुरू करें। कह के तो मामला ही खराब है, क्योंकि कहने कहने से ही हमारे उनतीस लाख टुकड़े हो गए। सारे संगठनों में काम करवाने वाले हैं, गवर्नर हैं सारे, सब कलेक्टर गवर्नर हैं। कार्यकर्ता से कहते हैं तुम काम करो, तुम काम करो, तुम काम करो, हम कुछ नहीं करेंगे। ये स्थिति है सारे संगठनों की, इसलिए हम बर्बाद हैं। वहां डॉक्टर Ambedkar की कल्चर नहीं है, वहां बुद्ध की कल्चर नहीं है, वहां पर ऐसी कल्चर नहीं है कि जैसे महापुरुषों ने खुद काम करने शुरू किए। महापुरुष किसका इंतजार करते थे? ज्योतिबा फुले को पढ़ाना था तो अपनी पत्नी को पढ़ाया, स्कूल खोल लिया, पढ़ाना शुरू किया। वहां किसको कहने लगे कि स्कूल खोलो, स्कूल खोल दिया तो पढ़ने लगे, क्योंकि जिंदगी भर काम करना है तो करना है। तो जो लोग यहाँ कमिटमेंट कर रहे हैं कि हम जीवन भर काम करेंगे, बस काम करना है तो काम करना ही है, काम करेंगे तो जीत जीतेंगे। तो we the people समण संघ का कंसेप्ट भी लगे हाथों सुनते जाएं, सुनते जाएं, सुनाते जाएं।
समण संघ सबका है, इसका कोई फाउंडर नहीं है, ना डॉक्टर Ambedkar फाउंडर है, ना बुद्ध फाउंडर है। बुद्ध से पहले हमारे जो महापुरुष थे, दादा दादी, परदादा परदादी, नाना नानी, परदा परनानी परनाना, और उनसे भी पहले जो लोग थे वो सारे के सारों ने इकट्ठा रहने का अर्थ जानते थे, पहले से वो इकट्ठे रहते थे, उन्होंने समझाया, वहीं से संघ शब्द आया है। और समण हम लोग सारे हुआ करते थे जितने भी आज के समय एस सी एस टी हैं। तो उस समय जब सारे लोग कोई समस्या आती थी तो इकट्ठे होते थे, तो उनका कोई नेता नहीं होता था। वो हाथ के आती वहां कोई सभा का सभापति चुनते थे और फिर वहां समस्या रखी जाती थी, समस्या पे बहस होती थी, जिरह होती थी, डिबेट होती थी, तर्क वितर्क होते थे, अपने अपने तर्क रखते थे लोग। फिर उसमें लोग अपना अपना तर्क बता के कहते थे, उसके बाद में फिर वहां बहुमत से डिसीजन होता था, कैसे भी हो जाए, या तो चुनाव का तरीका भी था और वहां बहुमत से भी ताली बजा के भी या हाथ उठा के भी, जैसे भी उनका तरीका था वो वैसे होता था। उसके बाद में वो कमेटी खत्म हो जाती थी, वो जो सभापति बनता था वो खत्म हो जाता था। देर अगर होती थी तो सब अपना खाना लेके आते थे, कोई किसी का खाना नहीं खाता था, सब अपना खाना खुद लेके आते थे, खुद खाते थे। तो समण संघ में कभी पैसा कलेक्ट नहीं होता था, कोई सामान कलेक्ट नहीं होता था। तो समण संघ में सब लोग जब भी जरूरत पड़ती थी इकट्ठे होकर कोई ना कोई जब भी आवश्यकता थी तो लेके आते थे। तो समण संघ सबके वेलफेयर के लिए होता था और सारे के सारे समण लोग, तब खाली इसका नाम संघ था, तो संघ जो होता था वो सबके कल्याण के लिए होता था और हर आदमी संघ में मेंबर हुआ करता था, क्योंकि सारे लोग समण ही हुआ करते थे। वहां जितने भी काम होते थे वो लोगों के वेलफेयर के लिए हुआ करते थे। और एक बार जो वहां डिसीजन हो गया और बहुमत से पास हो गया, वो सबको मान्य होता था, चाहे फिर वो आपको डिसीजन पसंद है या नहीं है। अगर एक बार हाउस में पास हो गया, समण संघ में पास हो गया, संघ में पास हो गया, तो वो संघ का नियम बन गया। उसको बदलवाना है तो फिर दोबारा प्रस्ताव लाओ, उसको भी बदलवाना है तो दोबारा लाओ, प्रस्ताव का रास्ता खुला हुआ था। समण संघ में कोई घात करता था तो उसके नियम थे कि उसको क्या सजा मिलेगी। समण घातक की सजा होती थी, बड़ी बुरी सजा होती थी, और सबसे ज्यादा बुरी सजा ये थी कि उसको संघ से ही निकाल देते थे, कबली से निकाल देते थे। तो निकालने की सजा जो आज भी चलती है, जिसको कहते हैं हुक्का पानी बंद, इसका हुक्का पानी बंद कर दिया, ये बरादरी से बाहर कर दिया, वही बाह्य दंड होता था। बाह्य मतलब बाहर करने का दंड, तो बाह्य दंड होता था, वो भी चलता था। और भी छोटे मोटे दंड है, नियम जैसे जैसे जरूरत पड़ेगी वैसे वैसे आते रहेंगे। वैसे समय आ गया है, अब नियम बनते रहने चाहिए, और नियम पहले ही बने हुए हैं, वो सिर्फ बताने हैं और उसमें कुछ ऐसा है नहीं। तो समण संघ के अंदर सारे लोग एक साथ बैठा करते थे, हम भी सब एक साथ बैठते हैं, या तो जमीन पे बैठते नहीं नीचे, और या बैठते हैं अगर कुर्सियां हैं तो ऊपर बैठेंगे, और कुर्सियां हैं तो कुर्सियों का पैसा कुर्सी वालों को खुद देना पड़ेगा, उसका खर्चा देना पड़ेगा। खाना सब लेके आते थे, खाना एक साथ मिलता था, उस मिले हुए खाने को सारा खाते थे, और कोई नहीं भी लाता था तो भी संघ का खाना उसको मिलता था, वो खाते थे।
तो आना जाना यहाँ बिल्कुल उसी हिसाब से किया हुआ है, क्योंकि पहले तो आने जाने के लिए कार वगैरह होती नहीं थी, अब कार में पैसा खर्च होता है। इसलिए ये नियम समण संघ में बना कि जो अगर किसी नियम आएँगे जाएँगे कहीं पार्टी में या कहीं कोई अगर मीटिंग होती है तो वहाँ सारे लोग जितना पैसा कार में खर्च हुआ है बराबर बराबर कार वाले मालिक को देंगे। ये वहाँ का नियम बना। ये नियम सारे के सारे बन रहे हैं तो लोग पूछते हैं कि आखिर समण संघ में इकट्ठे हो रहे हैं तो क्यों हो रहे हैं, इसका फ़ायदा क्या है? समण संघ में जब पहले लोग इकट्ठा हुआ करते थे तो वो कोई भी मुसीबत उन तक आती नहीं थी, क्योंकि लोगों को ये पता था कि ये सन्नीपात बाहुल करते हैं। सन्नीपात बाहुल का मतलब है कि इकट्ठे होते हैं, सम्मेलन करते हैं, इसलिए लोग उनसे झगड़ते नहीं थे। जो आसपास के कबीले वाले हैं वो सब अपना अपना काम करते थे, तो मुसीबत आती ही नहीं थी। इसका मतलब जो लोग इकट्ठे रहते हैं उनके पास मुसीबत ही नहीं आती, मुसीबत उनके पास आती है जो टूटे हुए लोग रहते हैं, जो अलग अलग रहते हैं। तो अलग अलग नहीं रहना है, क्योंकि अलग अलग रहने से हमारी पिटाई हो रही है, अलग अलग रहने से हमारी मूछें कट रही हैं, अलग अलग रहने से हमारी नौकरियाँ जा रही हैं, अलग अलग रहने से हमारे बच्चों की एजुकेशन चली गई, अलग अलग रहने से सारे अधिकार चले गए, अलग अलग रहने से संविधान कमज़ोर हो गया। इकट्ठे रहने से सब चीज़ बच जाएगी। इसको बहुत बार बचा, बहुत बार बताया है, बड़े अच्छे अच्छे छोटे छोटे उदाहरणों से बताया है कि इकट्ठे रहने से संविधान आपकी बात को मानता है। संविधान में ये लिखा हुआ है कि अगर आपको कोई अमेंडमेंट करनी है तो 51 परसेंट बहुमत चाहिए। 50 परसेंट बहुमत का मतलब है कि लोग जो भारत के हैं उनमें से 51 परसेंट लोग, इक्यावन परसेंट लोग एक राय के होने चाहिए, तो वो नियम बन जाता है। इसलिए आप अगर इकट्ठे हो जाते हैं तो आपका कोई भी नियम कभी जाएगा ही नहीं और आपको कोई प्रताड़ना होगी नहीं। इसको कभी करके देखा नहीं गया, इसको कभी चेक नहीं किया गया क्या ये बात सच है या नहीं है। मगर 2 अप्रैल 18 को ये बात अपने आप चेक हो गई, जब हमारा एक नियम चला गया S C S T atrocities act का, और हम लोग अनजाने में एक साथ संघ बना गए, अनजाने में एक साथ इकट्ठे हो गए और संघ बन गया, तो संविधान ने हमारी बात मान ली और वो नियम दोबारा से वापस आ गया। इसका मतलब यह है कि अगर चार घंटे में अनजाने में हम एक साथ जुड़ के संघ में इकट्ठे होके और एक नियम बचा सकते हैं, तो अगर हम परमानेंट इकट्ठे हो जाते हैं तो हमें भी वही लाभ मिलेगा जैसे बाकी संघ बनाने वालों को मिलता है। बाकी संघ बनाने वालों को जैसे सिख जो जितने लोग हैं वो संघ में रहते हैं, उनका सबका संघ बना हुआ है, तो संविधान उनकी बात मानता है, तो उनके अधिकार सुरक्षित रहते हैं, वो कभी नहीं पिटते। वैसे ही जितने मुस्लिम लोग हैं वो इकट्ठे रहते हैं तो उनकी बात मानी जाती है। वैसे ही जो क्रिश्चियन लोग हैं वो पूरी दुनिया में इकट्ठे रहते हैं तो उनकी बात मानी जाती है। वैसे ही अगर हम इकट्ठे रहेंगे परमानेंट तो संविधान हमारी बात मानेगा, फिर हम पे कोई एट्रोसिटी नहीं हो सकती, कोई परेशानी नहीं हो सकती। जो अधिकार हमारे चले गए वो वापस आ जाएँगे और जो अधिकार बाबा साहब नहीं जोड़ पाए वो भी जुड़ जाएँगे। ये काम हो जाएगा अगर हम इकट्ठे हो जाएँगे, क्योंकि जो सिख लोग हैं, जो सरदार लोग हैं, जो किसान लोग थे, उनकी बात नहीं मानी, संविधान के तहत में उनको तीन आदेश उनके विपरीत आ गए, तो वो लोग इकट्ठे हो गए, उन्होंने संघ बना लिया। एक साल उनको लगा मगर उनके आदेश वापस आ गए।
वैसे ही दुनिया में जितनी भी क्रांति हुई है, जो लोग इकट्ठे हुए हैं, उनकी बात वैसे ही मानी जाती है। एक उदाहरण अभी यहाँ बताया था निरंकारी जी ने कि जो सरकारी कर्मचारी थे, उन्होंने खाली पोस्ट कार्ड लिखा। पोस्ट कार्ड लिखा तो सरकार को यह पता चल गया कि ये लोग इकट्ठे हैं और कोई मूवमेंट नहीं हुई और कोई वहाँ कुछ नहीं हुआ और उनकी बात मान ली गई। हम जब सब इकट्ठे हो जाएँगे तो हमें पोस्ट कार्ड लिखने की भी ज़रूरत नहीं है। सिर्फ़ एक व्हाट्सएप पर पोस्ट बनानी है और उसी को सबको फॉरवर्ड करनी है, वही पोस्ट कार्ड है आजकल, उसी पे काम बन जाएगा। यकीन ना हो तो आप करके देख लो, मगर उसके लिए पहले आपको इकट्ठा होना पड़ेगा। इकट्ठे होंगे तो हम अपना सारे अधिकार ले जाएँगे और अगर इकट्ठे नहीं होंगे तो हमारे अधिकार सारे सारे चले जाएँगे। इतना सा कंसेप्ट है, इसको हम बार बार बताते हैं, आप भी बार बार बताएँ, क्योंकि जुड़ना है और जोड़ना है। जिद है जुड़ने की, जुड़ेंगे, जीतेंगे। और दिल्ली में एक हज़ार स्पोक जुड़ेंगे। दिल्ली में क्योंकि हाउस से पास हो चुका है, एक हज़ार स्पोक दिल्ली में इकट्ठे होने वाले हैं। अप्रैल और मई के महीने में इकट्ठे होंगे। दिल्ली के जितने लोग हैं वो सब अपनी तैयारी शुरू करें। दिल्ली के आसपास के लोग हैं वो सब अपनी तैयारी शुरू करें। कम से कम ये मान के चलें कि दिल्ली आसपास से हज़ार स्पोक हम ही देंगे और जो बा, बाकी बाहर से पूरे देश से और दुनिया से आएँगे वो अलग बात है। हज़ार का तो टारगेट है, अगर हज़ार टारगेट हम दिल्ली वाले और एनसीआर वाले पूरा करते हैं तो काम डबल स्पीड से होगा, तो बढ़िया होगा। तो दिल्ली वाले जितने भी लोग हैं और दिल्ली के आसपास के लोग हैं वो खासतौर से तैयारी करें, क्योंकि दिल्ली में कार्यक्रम है, बाकी लोग तो अपनी तैयारी कर ही रहे हैं, वो तो आएँगे ही आएँगे, मगर दिल्ली वाले खास तौर से तैयारी करें। इसी प्रकार सत्रह अप्रैल की जो मीटिंग लखनऊ में है वो लखनऊ वाले अपनी तैयारी करें, और नागपुर की मीटिंग तीस की जो है वो यहाँ वर्चुअल है, और उसके बाद नागपुर की एक्चुअल मीटिंग भी होगी, वो भी अपनी तैयारी करें। इसके अलावा जितने भी समण संघ बन चुके हैं, चाहे वो गाँव के हैं या शहर के हैं या जिलों के हैं या स्टेट के हैं, वो सभी अपनी फ़िज़िकल मीटिंग की तैयारी शुरू करें, क्योंकि अभी वो तैयारी करेंगे तो दो महीने लगेगा उनको। वो डेट अपने आप बता दें कि जी हमारी मीटिंग तब है, हमारी मीटिंग तब है। इसके लिए किसी का इंतज़ार ना करें। जो लोग समझ गए हैं, जो लोग जान गए हैं, उनको जो डेट सूटेबल लगती है, जो डेट अच्छी लगती है, वो अपने आप तय करें। वो अपने खुद मालिक हैं, अपने खुद मुख्तियार हैं, उनके ऊपर कोई नहीं है, वो सब यहाँ बराबर हैं। इस बात को ध्यान रखें, सबको काम करना है। आप किसी का ये इंतज़ार ना करें कि कोई आके आपसे ये कहेगा कि मीटिंग लगाओ तब आप मीटिंग लगाओगे। आप अपनी डेट भेजो कि जी हमने ये मीटिंग तय की है और हम इतने आदमी की मीटिंग है, आप मीटिंग करो। कंसेप्ट यही रहेगा, आपको खुद कंसेप्ट बताना है, आपको खुद ही वहाँ करना है। कोई इधर उधर से बंदा आ सकता है तो आ जाएगा, नहीं भी आता है तो आपको चिंता नहीं करनी है, क्योंकि सब इकट्ठे होंगे, सब अलग अलग काम करेंगे तो हम जल्दी हो जाएँगे। और अगर हम उसी पुराने पैटर्न में काम करेंगे कि कोई एक संस्था सेंट्रल बनी और वो कमांड करेगी और वो बुलाएगी लाएगी, तो हमको सौ साल लगेंगे, हम सौ साल में भी नहीं इकट्ठे हो पाएँगे, क्योंकि साढ़े सात सौ जिले हैं और साढ़े छह लाख गाँव हैं, कहाँ तक इसको कंट्रोल करेंगे। इसलिए जितनी तेज़ी से सारे सारे अपनी अपनी मीटिंग लगाते जाएँगे, लगाते जाएँ, बताते जाएँ, लगाते जाएँ, बताते जाएँ, लगाते जाएँ, बताते जाएँ, एक मीटिंग, दो मीटिंग, तीन मीटिंग, चार मीटिंग, पाँच मीटिंग, बस गण बनते चले जाएँगे और ये पूरा पूरा गण परिषद बन जाएगा। और जो काम दस साल में नहीं हो सकता, वो काम पाँच साल में नहीं हो सकता, वो काम एक साल में हो जाएगा। इसको अजमा लेना, क्योंकि सब मीटिंग लगाएँगे तो हो सकता है कि एक संडे में एक हज़ार मीटिंग लगा दें, और अगर यहाँ से कोई मीटिंग मीटिंग बताएँगे तो बेचारा एक एक हज़ार मीटिंग का नाम भी नहीं बता पाएगा तो फेल हो जाएगा सिस्टम। इसलिए हर व्यक्ति जो समण संघ बना चुका है, गाँव का समण संघ, शहर का समण संघ, कस्बे का समण संघ, ज़िले का समण संघ, मोहल्ले का समण संघ, अपने किसी व्यापारी संस्थान का समण संघ, बड्डा समण संघ या जो जो हमारा ये एनआरआई का जो समण संघ है, वो समण संघ है या महिलाओं का समण संघ है, वो सब अपनी अपनी मीटिंग लगाने की तैयारी करें, तब हम तेज़ी से जुड़ेंगे, तब हम जोड़ पाएँगे, तब हम अपने मकसद में काम होंगे, तब हम अपने बच्चों को बचा पाएँगे। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Sadhu, sadhu.